के लिए में या गया हूं और जोमु आ वाये हैं तो रगुनात मंदिल तो बेल्कुल बंता ही नहीं है दो हम लोग सभी लोग रगुनात मंदिल अगया है और रगुनात मंदिल में तो आपको पता है कि यहां पे 34 करोर देवी देवताओं की परडे पूजा होती है और सभी का मूर्ती भी है और कुछ छोटी-छोटी पिंडी भी बना हुआ है तो चलिए और आगे दिखलाते हैं कि छोटी-छोटी पिंडी और पुरी देवी देवताओं की मूर्ती जिनकी परड हैं तो गैस अब आगया यह मंदील अब यह मंदील में देखें यह पुरे भगवान की मुर्ती है और नाम तो पड़का नहीं बता सकते हैं लेकिन देखें इसमें सभी छोटी-छोटी मुर्ती है और देखें छोटी-छोटी पिंडी भी है सबका जिसमें मुर्ती नहीं दिखेगा तो वो पिंडी भी दिखेगा झाल झाल ये सभी भगवान जी की नाम भी लिखा हुआ है बट आपको क्या हमें भी पता नहीं चल रहा है कि मन्यार उस मौहां पे तो लागतार जाने से पता भी नहीं चलता कि क्या क्या लिखा हो लेकिन भगवान जी तो नजर ही आते हैं और सब को हमने बढ़ते गया और देखते गये भगवान जी की मूर्थी और आप भी देखिए ये मूर्थी और यहां तो फोटो खिशना भी मना था लेकिन मैं चुप्टे से यहां पे फोटो भी ले लिया क्योंकि आप लोग को तो दिखाना था ना देखिए छोड़ी छोटी पिंडी है पुरी भगवान की छोटी छोटी पिंडी है के वाथना नाफसने हां लिए lokal खम मैं खिए को कि झादिए टेए कि अधास्टा फिए को एन्गा से डिंडाए किंगा with यह लूबज आड़बस्पा जह लो वेंग़ कि लिए वेशने हां आपसे कि उवत्व हैं तर बंडत्ले झाल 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 जय पो वान शुटन लुमान अगर आप इस मंदिल में नहीं आए हैं तो आप जरूर आए बहुत अच्छा लगता है क्योंकि यहां पर तो 34 करूट देवी देवताओं को एक शाथ दर्शन होता है मंदिल में जाएए और एक शाथ श्रभी भगवान को दर्शन हो जाता है यह पहला मंदिल ऐसा है कि जिसमें 34 करूट देवी देवताओं की पूजा पड़े होती है क्यां पूजिए पूजाखं की जाएए लगवावरे लगवान की अजया भवावताओं होता है प्रेट्स जाओना प्रेट जो जो दो लगा है अब आ गए हैं बमबम भोले ना थिकी मंदील में जै बमबम भोले ना थिम हर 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 महा देवी की जै क्योंकि हम लोग तो बैष्णो देवी गये थे बैष्णो देवी से जब रिटर्निंग हुए तो लगा कि चलो यहां पर भी दर्शन करके ही हम लोग जाएं तो इसे लिए हम लोग भी रगुनात मंदिल चले आएं और एक बार नहीं हम लोग यह तीश्री बार गये हैं रगुनात मंदील क्यूंकि हमें बहुत है यहां पर अच्छा लगता है और बहुत सकून भी लगता है कुछ दिर बैठिये तो बहुत अच्छा लगता है क्योंकि भगवान के श्रन में जाने के बाद किश्कु नहीं अच्छा लगेगा जै गर्पती पपा मोरिया उस दिन पता है और उस दिन गर्पती की भी पूजा थी तो उस दिन बहुत अच्छा लगा इस मंदिल में आके जै बम बम होले नाथ जै बम बम बुले ओम हर हर महादेव की जै झाल जै झाल